हेलो दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल सुनील सौट हैंड में तो आज हम योजना पत्रिका का संपाध के लिखेंगे जिसमें टोटल तीन सो सब्ध है तो चलिए डिक्टेशन को लिखने से पहले हम लोग सब चिन को लिख लेते हैं उसके बाद हो गया है अख़़ केी दिश्टा में नपर माडउं 5 लिखना है तो 5 को सीधा 5 लिख लिजे लिखना है भारत हो जो गया हम इसे में वार्ष जो जोड़ेजिए उनकारकर दिया तो कर दिया भर सक साथ ही में आता है कर हो गया दिया, काट कर लिख लिजिए काट कर लिखने का फैदा होता है कि हम सब बढ़ियां सब पकड़ पाते हैं एक एक सब को पकड़ लेंगे पहले कर लिखें उसके बाद दिया लिखें अब देखें लिखना है इंकार कर दिया तो न हो गया कार इंकार हो गया दिया लिखना है पाकिस्तान तो देखिए पा हो गया की स ता अगर ठीक के दिस्था में न न बड़ा लड़ना लिख लिए अब लिखना है कि प्रमान हाई की तो पल देखिए कि अगर हाय की साथ में आता है देखिए हाय लिख लिजए की से में जोड लिजिए यहाँ पर लिखना है की आप $омji मोन हो गिया है की इस अऌत में तुल्सकर नहीं पड़ सकते परवाल ही Cup लिखना वै ग्यानिको तो देखिए छोटा वाला वह लिखिए वै हो गया ग्या नी को वो की मातर लागा लेजिए लिखना है मानता है तो देखिए मान न हो गया तह है आप आ की मातर लागा लेजिए लिखना है सरहानिय तो देखिए सरा हो गया राहनिय देखिए इस तरह लिखाएगा सरा हो गया हबड़ावला निय लिखना एक काम नहीं तो देखिए काम हो गया नहीं लिखना है नहीं डिक्टेशन इस्टार्ट होगा पांच सेकेंड बाद तब तक के लिए आप तयार रहे हैं स्टार्ट यह संसार के पांच परमाडू सकती वाले देशों को अच्छा नहीं लगा परमाडू कलब के पांच देशों ने भारत वर्ष को परमाडू सकती देश मानने से इंकार कर दिया परिणामत अमेरिका हुआ अर्ण्य कई देशों ने भारत पर आर्थिक प्रतिबंध लगा कर अपनी दूसित भावना प्रकट कर दि इसके उत्तर में क्रमस पांच और एक परमाडू परिछण कर दिखाए किन्तु इसका भारत पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा अमेरिका ने मजबूर होकर पाकिस्तान के खिलाप आर्थिक प्रतिबंध लगा दिये क्योंकि अमेरिका पाकिस्तान का पचधर रहा है परमाडू परिछण भारत ने अवस्य किया किन्तु उसका विश्वास आज भी सांती में ही है हिंसा का पचधर कदापी नहीं है परमाडू परिछण इस बात का अट्टूट प्रमाड है कि भारत किसी घूल की में कभी नहीं आयेगा प्रधान मंत्री अटल बिहारी वाजपेई ने 11 और 13 माई 1998 को पोखरण में परमाडू परिछण कर राष्ट की सुरच्छा को मजबूत कर बैज्ञानिकों का उत्सह वर्धन तो किया ही है साथ ही देश की बैज्ञानिक प्रगती को भी अस्पस्ट कर दिया है पोखरण परिछण हमारे देश के महान बैज्ञानिकों की ही देन है हमारे देश की बर्तमान बैज्ञानिक प्रगती को देखकर संपून विश्वा अस्चर्य मानता है परमाडू परिछण की सफलता हमार प्रमुख रच्छा बैज्ञानिक एपीजे अब्दुल कलाम परमाडू उर्जा आयोग के अध्यच डाक्टर आर चितमबरम रच्छा अनुसांधान केंद्र के निर्देशक अनिल का कोडकर और उनके सहयोगी बैज्ञानिकों के स्रम का परिणाम है इससे पूर्व 1974 में ततकालिन प्रधान मंत्री श्रीमती इंद्रा गांधी नि इसी पोखरण पर प्रथम परमाडू परिच्छन भारत की परमाडू छमता सिध की थी कर हमारी देश के परमाडू बैज्ञानिकों नि कुछ च्छनों के अंदर परमाडू बिश्फोट परिच्छन कर जो परिणाम प्रस्तूत किये वे सरहनिये हैं सैनिकों का वेश धारण कर भारतिय बैज्ञानिकों ने जो 45 किलो टन से भी अधिक उर्जा उत्पन करने हुआ ले हाइड्रोजन तथा परमाडू बमो के परिच्छन कर दिखाए वह कोई साधारण काम नहीं समाप्त